आप जो जद्दो जहित कर रहे हैं अदालत में और आपके वकील, क्या बच पाएगा औरंगबा शहर का नाम और जीले का नाम? अल्दा की जात से उमेद है कि हमको इंसाफ मिले और हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि यह सरकार ने जो वजदत फैसला दिया है कि इतिहासिक शहर की एक बड़ी इतिहासिक धरोर को बिटाने का और बड़े अफसुस की बात है कि सरकार अपनी ही डाली को काट र यूनिस्को को प्रस्ताव भेजा था कि औरंगाबाज शहर को जो है वो हिस्टोरिकल सिटीज की लिस्ट में उनकी शामिल किया जाए जहां तक हमारी जानकारी है यह प्रक्रिया भी पूरी होने वाजी है उस बीच में इस तरीखे का फैसला लाना महाराश्ट्रा को जो एक अगर यूनिस्को के दिश्ट में मिलने वाला था उसको भी हटाने जैसा होगा क्योंकि अगर यह नाम बदलता है तो यह यूनिस्को के अंदर से भी वह वापिस हिस्टोरिकल सिटीज की दिश्ट में नहीं आपाएगा जिसका के फाइदा महाराश्ट्र सरकार को और महारा वो कहीं न कहीं इत्यास के पन्ले में भी गुम हो जाते हैं हमारी पुरी कोशिश है कि अपना शहर जो है उसके पहचाल बची रहे और बनी रहे पिछले दो दिन से शहर में देश बर से टूर ऑपरेटर्स आये है टूरिजम को बढ़ावा मिलना इसके लिए कौनपरंच चल शहर में दो से तीन कौड रुपे इसके लिए लगाए गया है शहर में जो है परियटर्स परियटर्स कम हो गया है यह कैसा बढ़ सकते है टूरिजम को कैसा बढ़ावा मिल सकता है इसके लिए जद्दो जयच चल रही है आज आदित्य ठाकरी भी यहाँ पर आए हुए और इसको कैसा देखते हैं आप क्या बढ़ी आएगा टूरिजम मुझे आती है इन लोगों की सोच पर क्या आप जिस चेहर का नाम निशान मिटाने चले हैं आप उसी की धरोवर को मार्केट करना चाह रहे हैं जिस औरंग जेप रहमत अल्यावाद के अंदर जिन लोगों का य मैनों से असल में ये सारा प्रोसिस चल रहा है हाई कोर्ट में नाम तब्दिली को लेकर कितने दिन हो गया और इतने दिनों में अदालत ने सिर्फ तारीक पे तारीक के अलावत क्या किया और उन्तीस तारीक को बहस क्या हुए लगबग मुझे रखता है सवा साल के आसपास का वख्वा गुजर चुका है पहले जो जश्ट थे दप्ता साहब उनके सामने मैटर निकदी नहीं रहा था अब उसके रीजन्स में मेडिया के ओन कैमरा बताना नहीं चाहूँगा क्यूंकि कुछी और टेक्निकल रीजन था किसी एक वकील से उनका जो है दूसरी साइड के उनका कुछ शायद वो था तो उन्होंने बैटर बोर्ट पर ही नहीं आ रहा था वो उसके बाद जब हमने मिंशन किया संजय गंगापुर्वादा साम आये तब यह बैटर थोड़ा शुरू हुआ उसमें सरकार हाजिर हुई सरकार हाजिर होकर सरकार ने अपना जवाब देने की पेशकर्श की मेरे और मुश्टाफ साब की पेटिशन में उसके बाद मेरे विकुल भी सैटिसफेक्टरी नहीं था उसके बाद यह बार-बार कहते रहे कि हमने यह अब्जेक्शन सजिशन्स मंगाए हैं अभी वह हमारा चल रहा है तो इसलिए अभी हम कुछ नहीं बदलेंगे ऐसा सरकार का तरगाता रहा लास्ट जो पिछली मुझे याद है शायद अगस्ट की तीस तारिफ को था तो उन्होंने यह कहा था कि हम नाम नहीं बदल रहे हैं कोई भी और शायद नहीं बदलेंगे भी डिस् पंद्रा दिन के अंदर ही वह ओडर एक जिया लेके आगे जिसमें उन्होंने रेविन्यू डिविजन का भी नाम बदल दिया अभी पिछली उन्तीस तारिफ को यही बैस हुई हमारे वकीर साहब वेसिस खाजी साहब ने अदालत पर इसार इंदर आपकी दिशा भूल करके यह लोगों ने डिस्पोज ओफ करवाया रेविन्यू के पार्ट को और पंद्रा दिन के अंदर यह गैसेट लेके आ जाते हैं इन्होंने जितने लाखों ऑब्जेक्शन सेजिशन का हवाला दिया था एक भी ऑब्जेक्शन सेजिशन पर सुनवाई नहीं हुई तो फिर य बनवाने के लिए जाहरी तॉर पर बिचयारों ने वच्यारों ने परवनी से नादियर कहां कहां से थी तिन चार-चार-चार-सो किलो मिटर से दूर दूर से लोग आए उन्होंने आप्जेक्शन सब्मिट किए और ये उमीद थी तवक्वु थी के सरकार उनको धी कि बु प्रपोजल था के वह अब्जेक्शन से तरह मजबूत थे कि सारा साथ दूद का दूद पानी का पानी हो जाता था उसके अंदर लेकिन वह उन्होंने कंसिडर नहीं किये जो सेंटर की गाइड लाइन से उसका खुला खुला उलंगल हुआ है और यह सब करने के बावजुद फिर आप डायरेक्स पंध्रा तारिक को जेयार नी डालते हैं जिसको सोदा तारिक को सवेरे नेट पे दाला जाता हैं पंध्रा को भी नहीं डालते हैं और आके और एक मुख्यमंतरी यहां डिक्लियर कर देते हैं तो यह बहुत दुक्षी बात है और इसी के खिलाफ कि इस मुद्दों पे अभी बहस चल रही है एक और तीसरा मुद्दा निकल के आया कि सरकार की मंशा ये वोडबैंक की है ये आप अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान में अभी तक जितने नाम बदले गए हैं बीजेपी द्वारा या अभी शिवसेना तो यह महाराश्टक के अ अगर हम मत करेंगे कि यहां पे जो है मुस्लिम रूलर्स जो आये थे यहां यहीं के जो पैदा हो जैसे आरंग से प्राइब तो यह जानगुज के टार्गेट कर रहे हैं माइनॉर्टी का जो भी कॉंट्रूबिशन है इस कंट्री के अंदर उसको मिठाने के लिए जिए ज लिए आपके अंबजगा जो है वो पहले मुमिनाबास के नाम से मत्यूर था यह सारे नाम जो है इसको ही मिठाया जा रहा है एक वे एंग्जम्पल के हमने इसको यह नाम के यह जान बुच्च के मिनल जयादिवात फैलाने की सरकार कोशिश कर रही है कमिनल मौटिफ से काम कर रही है यह 5 साल के लिए आए हैं लेकिन इनको यह किस ने हगद दे कि हजारों साल से जो इंदुस्तान की जो हिस्ट्री रही है जो एक हेरिटेज रहा है उसको यह मिठा दी परकाश अंबेडगान ने भी यह कहा है तो आप फैसला सुना दीजी या फिर इसको डिस्मिस कर दीजिए बिल्कुर हमने यही बात उनसे हमारी डिस्केशन में हुई कि और वकिल साब ने वही बात अधालत के सामने रखी कि हमने एक चीज की डिवाइड यह कि कि यह आप हमको जो स्टे दें वो जिस दिन से यह जियार निकला है यह पंदरा सप्टमबर से उस डेट से इसको लागू करें आपका जो स्टे होगा कि यह जो इन्होंने सारे ले सिर्फ यह 15 दिन का जो इन्होंने डिस्पोस करवाया अधालत को जूट बोलके मिस्रीट करके और फिर उस पीच में यह देके आते हैं तो हमने तो अधालत से जब भी कहा था कि इनकी मंशा साफ नहीं है यह कोई ना कोई गरवड़ी जरूर करेंगे और वही चीज हुई त दूसरी चीज जो है नहीं अगर आप इस वक्त हमको स्टेट देते हैं तो आप इसको रिजेक्ट करें ताकि आप उपर सुप्रीम कोट का दर्वादा खटकटा सके वहां हम नयाय मांग सके हमको स्टेट चाहिए क्यों कि हमारे शेहर की पहचान हमको बचानी है यह जो बाइडन साब ने यह बात कही है उसके बाद तुरकी के राष्ट्रपती जो है अपके यूए न की जितनी रिपोर्ट्स है उसमें भी बाते सामने आ रहे हैं हर तरीख से हिंदुस्तान में माइनौरिटी को टार्गेट किया जा रहा है माइनौरिटी नाम होने वज़े से ही टार्गेट में आया हुआ है वरना कोई ऐसा कारण नहीं है कि अपने ही एतियासिक पहचान को कोई स्टेट मिटा दे कि यह लेजिस्ट्रेचर का मामला है यह कोई जूडिशरी का मामला नहीं है इसलिए ऑब्जेक्शन्स डिसाइड करना कंसेडर करने का कहना मतलब है कि हमने अपने तौट पर कंसेडर कर लिए एक तरफा कारवाई होगी हम कोई जरूरी नहीं है कि इसमें घेरिंग देके लोगों को बुलाए लिए एक बड़ा हास्यादबक उनका जो है वो तरक रहा वह अभी बहस हो रही थी वह पूरी नहीं हुई 29 तारिक को इसलिए उसको और एक चलेगा सिटी का जो उन्होंने महानगर पाली का शेतर का नाम चेंज किया वो भी सेंटर की गाइडलाइन का खुला-खुला उलंगन करके उन्होंने यूज किया है तीसरी चीज उनको कहना ये था कि सरकार को MLRC कोड में पूरे अधिकार मिलते हैं कि वो नाम बदल डिविजन का और डिस्ट्रिक का जो है हमारा यह कहना है कि यह जो भी आप यह जो MLRC कोर्ट सेक्शन फोर है यह आपको सिर्फ अलाव करता है नया अगर कोई गट तयार होता है अमाल गमिशन, अब्सॉप्शन, आल्ट्रेशन और वाट्सेवर मिन्स इससे अगर कोई नया रिविनियों शित्र तयार होता है कोई दो डिस्ट्रिक्स की सीमाओं में से तूथ के कोई अलग निकलता है एड्मिनिस्ट्रिटिव सेटप जहां नया होता है उसके लिए यह MLRC सेक्शन फोर जो है वो उसको अलाव करता है उसमें आपको सरकार को नाम रखने का अधिकार ह यह नहीं कि आप जो वर्षो वर्षो परंपर से पुरान अराम चला रहा है उसको बदले उसी कोड में एक और नीचे सेक्शन है जिसकी तरफ हमने उनकी तवज्जयों की ताई और याचिका में भी दादी है उसका सब सेक्शन 3 है वो यह कहता है कि जो प्रेस यह कोड बने सबस्क्राइब के पास से उसमें यह साफ रिखा है कि और अगबाद यह शहर जो है इस कोड के स्थापित होने से इन और 26 शेट से पहले और महरास्ट्र स्टेट जो बना था तोश्ट चट सर्फ यृ उससे पहले से अस्तित्व में है और उसमें प्रोवीजन है प्रोवीजन नहीं है अक्टious वहां भी दिशा खूल कि उसमके उन्होंने दिखाए